प्रधान मंत्री कहते हैं कि किसानों के लिए कानून बनाई जा रहे हैं तो अगर किसानों के लिए कानून बनाई जा रहे हैं तो फिर आपने लोकसवा में राजसवा में खुल के बातचीत क्यों नहीं की और अगर किसान इस कानून से खुश है तो पूरे देश में किसान अंदोलन क्यूं कर रहा है पंजाब का हर किसान अंदोलन क्यूं कर रहा है छे साल से नरेंद्रमोदी जूट बोल रहे है नोट बंदी की कहा काला धन मिट जाएगा जी एस्टी लागू की छोटे व्यपारियों को दुकानदारों को गरीब लोगों को उतकातम किया कोविड आया हिंदुस्तान के सबसे बड़े उद्योग पतियों का करजा माफ किया उनका टैक्स माफ किया मगर गरीबों को किसानों को कोई भी मदद नहीं दी एक रुपिया तक नहीं दिया देखिए भाई और बेहनों किसानों मामला पैसे का है मामला पैसे का है और आपकी जमीन का है और मैं इसको साथ आठ साल से देख रहा हूं पहली बार मैंने से भटा परसॉल में देखा जब भी ये चाहते थे हिंदुस्तान के किसानों की जमीन दो मिनट में चीन लेते थे हमने विरोध किया लैंड अक्विजिशन बिल जो था कानून था काला कानून था उसको हमने बदला और आपकी किसानों की जमीन की रक्षा की मार्केट रेट से चार गुना जादा आपको रेट दिलवाया नरेंद्र मोधी जी आए पहला काम उन्होंने किया हम पार्लमेंट में लड़े याद रखिये उनके साथ अकाली दल के नेता बैठे थे हम पार्लमेंट में लड़े हमने कहा नहीं किसान की जमीन हम आपको नहीं देने वाले है पार्लमेंट में वो कानून को बदल नहीं पाए कॉंग्रेस पार्टी खड़ी रही समझिए कठिन बात नहीं है आपकी जमीन और आपका पैसा हिंदुस्तान के दो तीन सबसे बड़े अरब पती चाहते हैं पुराने जम्याने में कटपुतली का शो होता था ना यादे आपको कटपुतली का शो होता था ना यादे कटपुतली चलती थी कटपुतली चलती थी पीछे से कोई चलाता था उसको दागे बंदे होते थे ना पीछे से कोई चलाता था रावजी आपने कहा मोधी सरकार है बाई और बेनों ये मोधी सरकार नहीं है ये अदानी और अमबानी की सरकार है नरेंद्र मोधी जी को अमबानी और अदानी चलाते हैं नरेंद्र मोधी जी को अम्बानी और अदानी जीवन देते हैं कैसे मीडिया में नरेंद्र मोदी जी का चहरा दिखा के 24 गंटे सिधा तर रिष्टा है नरेंद्र मोदी जी इनके लिए जमीन साफ करते है और ये पूरा का पूरा समर्चन नरेंद्र मोदी जी को मीडिया में देते हैं पंजाब के किसानों ने हर्याना के किसानों ने हिंदुस्तान को फूड सेक्यूरिटी दी पंजाब ने हर्याना ने हिंदुस्तान की सरकार ने ढांचा बनाया था डांचे में तीन घंबे थे, MSP, Food Procurement और मन्दी, इन तीन चीजों से हिंदुस्तान को गैरंटी करके अनाज मिलता है, कौन देता है पंजाब और हरियाना, नरेंद्र मोधी जी इस सिस्टम को खतम करना चाहते हैं, क्योंकि जब तक ये सिस्टम रहेगा, तब तक उनके मित्र, अमबानी, अदानी जैसे लोग, हिंदुस्तान के किसानों का पैसा नहीं ले पाएगा, हिंदुस्तान के किसानों की जमीन नहीं छीन पाएगा, लक्षिन का MSP को खतम करने का है लक्षिन का Food Procurement के सिस्टम को खतम करने का है ये जानते हैं जैसे ही MSP खतम हुई जैसे ही Food Procurement का सिस्टम खतम हुआ वैसे ही पंजाब का हर्यान का किसान हिंदुस्तान का किसान खतम हो जाएगा और मैं आपको इस टेज से कहरा हूँ कॉंग्रेस पार्टी हिंदूस्तान के किसान को कभी खتم नहीं होने देगी हम आपके साथ खड़े हैं और हम एक इंच पीछे नहीं हटने वाले देखिए हिंदूस्तान गुलाम हुआ था हिंदुस्तान गुलाम हुआ था कैसे हुआ था अंग्रेजों ने हिंदुस्तान के किसान को खत्म किया था हिंदुस्तान के किसान की रीड की हड़ी को अंग्रेजों ने तोड़ा था इसलिए अंग्रेज हिंदुस्तान में राज कर पाए वो ही लक्ष नरेंद्र मोदी जी का है किसान की रीड की हड़ी तोड़ो और अमबानी और अदानी जैसे लोगों के हवाले पूरा का पूरा माल कर दो मैं ये नहीं क्या रहा हूँ कि इस सिस्टम में कमी नहीं है जरूर सिस्टम में कमी है और जरूर सिस्टम को रिफॉर्म करने की जरूरत है सिस्टम को बदलने के जरूरत है मगर सिस्टम को नश्ट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि अगर आपने सिस्टम को नश्ट कर दिया तो किसान के लिए किसान की रक्षा के लिए कुछ नहीं बचेगा और किसान को सीधा अमबानी और रादानी से बात करनी पड़ेगी और उस बाचीत में किसान मारा जाएगा